Hello friends, I am Roshan Jha from C M C I T program YouTube channel. Friends, आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखने वाले हैं एम एस विंडोज सेवन या किसी भी वर्जन में कंट्रोल पैनल के अंतर्गत phone और मोडेम ऑप्शन का उपयोग करना। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ट्यूटोरियल। दोस्तों ये एक कम्युनिकेशन रिलेटेड ट्यूटोरियल है। ये phone और मोडेम जो है आपको यहाँ पे कम्युनिकेशन के लिए सेटिंग्स होता है। तो दोस्तों सवाल उठा है कि कम्युनिकेशन, दोस्तों पहले की तहत अभी जो कम्युनिकेशन है बहुत सिंपल कर दिया गया है। बहुत आसानी से हम क्या कर सकते हैं, कहीं पे phone से या चैटिंग से आसानी से कम्युनिकेशन कर सकते हैं। लेकिन जितना ही दोस्तों अभी जो कम्युनिकेशन जितना इजी कर दिया है उतना ही पहले बहुत डिफ़िकल्ट होता था दोस्तों। जो कहीं पे कम्युनिकेशन करना, कहीं पे phone करना, ठीक है, वाइट के माध्यम से phone को सेटिंग करके एक से दूसरे जगह पर कॉल करना या फिर चैट करना बहुत कठिन होता था दोस्तों। जितना ही अभी आसान हो चुका है उतना ही पहले कठिन होता था। तो इस ट्यूटोरियल में हम जानेंगे कि पहले जो phone होता था या चैटिंग होता था तो किस तरह हम सेटिंग करते थे तब phone होता था। हम जानते हैं दोस्तों। यहाँ से कर देते हैं क्लोज और यहाँ से भी कर देते हैं क्लोज। दोस्तों सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे हम स्टार्ट में जाते हैं, क्लिक करते हैं और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे कंट्रोल पैनल में क्लिक कर देना है। जब भी कंट्रोल पैनल में क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों phone और मोडेम्स यहाँ पे दिया गया है। ऑलरेडी यहाँ पे phone एंड मोडेम्स है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आएगा। दोस्तों मैं फिर एक बार रिपीट कर रहा हूँ कि पहले जो कम्युनिकेशन होता था बहुत कठिन होता था। तो जब भी पहले हम कम्युनिकेशन करते थे तो सबसे पहले हमें वहाँ पे आ, ये लोकेशन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होता था कि कहाँ पे आप कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, what country, ये जो है लोकेशन इंफॉर्मेशन, यहाँ पे जो है रीजन आपको चूज़ करना होता था, वहाँ पे कोड नंबर देना होता था। दोस्तों यहाँ पे जो I S Ps है, जैसे अभी जो इंडिया में आप देख सकते हैं कि जियो है, एयरटेल है, ठीक है, तो इस तरह का जो आ, आपको जो I S Ps है तो I S P एक कोड पठाते थे, उस कोड के मार्फत से क्या होता था यहाँ पे लिंक ऐड करना पड़ता था और यहाँ पे उतना ही नहीं लास्ट में phone नंबर भी डायल करना पड़ता था, ठीक है। तो ये सब सेटिंग करने के बाद ही दोस्तों कम्युनिकेशन होता था पहले, अभी नहीं, पहले की बात है, ठीक है दोस्तों, बहुत दिन पहले की बात है। तो उस वक्त इस तरह का कम्युनिकेशन होता था, लेकिन अभी तो आसान कर दिया गया है दोस्तों। ऑटोमेटिकली सिर्फ हम phone डायल डायल करते हैं और जब भी कॉल करते हैं या चैटिंग करते हैं ईजिली दोस्तों बहुत सारे सोशल मीडिया डेवलपमेंट हो चुका है, आसानी से हम कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे किस तरह हम फिलअप करेंगे। हमें जब भी कम्युनिकेशन करना होता था तो ये जो चार ठो जो ऑप्शन है तो ये चार ऑप्शन फिलअप करना होता था। तो सबसे पहले मान लीजिए यहाँ इंडिया, नेपाल जो भी चूज कर सकते हैं कि आप कहाँ से हो। यहाँ पे कंट्री रीजन यहाँ पे दिया गया है कि what country region are you in now, कहाँ से हो। तो मान लीजिए कि इंडिया से या नेपाल से या जहाँ भी जो भी कंट्री आप यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है।
ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम इंडिया कर देते हैं मान लीजिए अपने के लिए, ठीक है। What are the code, अब इंडिया में इंडिया का कोड क्या है, यहाँ पे कोड देना होता था, ठीक है। तो यहाँ पे कोड देंगे, जैसे मान लीजिए कि जीरो नाइन वन है, ठीक है, कोड देते थे। इसके बाद आपको if you need to specify a carrier code what is it, यहाँ पे क्या आपको देना होगा, तो जितने I S Ps है, I S Ps क्या करते हैं तो एक आपको कोड सेंड करते हैं। पहले जो था तो आपको वायर वायर होता था, अभी तो वायरलेस कम्युनिकेशन हो चुका है, बहुत आसान कर दिया गया है। तो वायर्ड में क्या होता था तो वहाँ पे कोड भेजता था और कोड यहाँ पे टाइप करना होता था। और ये जो है if you dial a number, यहाँ पे आपको नंबर डायल करना होता है कि किस phone नंबर से आपको phone करना चाहते हैं, तो वो phone नंबर से कनेक्ट करना होता था, ठीक है। और ये जो है आपको the phone system at this location usage, कौन सा सिस्टम कौन सा डिवाइस यूज कर आ, करना होता था, यहाँ पे टोन डायलिंग या पल्स डायलिंग। तो आपको मैं जना दूं कि टोन डायलिंग क्या होता है, पल्स डायलिंग क्या होता है। दोस्तों ये दोस्तों दोनों कम्युनिकेशन डिवाइस है, तो मैं जना दूं यहाँ पे टोन डायलिंग जो होते हैं तो इस तरह का डिवाइस जो होता था उस वहाँ पे इसे टोन डायलिंग कहा जाता था, ठीक है, जो बटन वाला होता था, ठीक है। तो इसे ये आप सेट करना होगा, अगर आप जो टोन डायलिंग से ये phone से करते हैं बटन वाला से, तो आपको टोन डायलिंग में क्लिक करना होगा, ठीक है। या फिर यहाँ पे पल्स डायलिंग में अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पल्स वाला जो होता है आपको ये, जब तक ये आपको पता नहीं चलेगा कि पल्स डायलिंग क्या होता है, टोन डायलिंग क्या होता है, तब तक आप कम्युनिकेशन नहीं कर सकते थे। तो यहाँ पे इसे पल्स डायलिंग कहा जाता है, जो रिंग की चाबी की तरह घुमाया जा, जाता था, ठीक है। तो ये हुआ पल्स डायलिंग। तो इस तरह आसानी से हम क्या कर स, हम क्या कर सकते हैं, तो एम एस विंडोज सेवन या किसी भी वर्जन में आसानी से हम मोडेम और phone और MODEM settings को सेटअप कर सकते हैं और कम्युनिकेशन कर सकते हैं। इसके साथ साथ आज का ट्यूटोरियल पर ख़त्म होता है और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, एक दूसरे के साथ शेयर करें और नई यूट्यूब वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो हमारे सोशल मीडिया से आप कमेंट कर सकते हैं ताकि सोल्यूशन कर सकूँ। धन्यवाद।